Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS Guys, अगर आप UPSC civil services की तयारी कर रहे हैं या किसी भी state civil services examination की तयारी कर रहे हैं तो बिलकुल सही जगा पर आप आए हैं यहाँ पर सभी sources से news को cover किया जाता है जैसे कि The Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो newspapers होते हैं उनकी news को cover किया जाता है PIV के reports को discuss करते हैं राजसबा television में जो भी important debates, discussion आती हैं उनको lecture के तुरान cover किया जाता है even EPW, down to earth, योजना जैसे जो magazines होती हैं उनके articles को भी cover करते हैं तो आप daily regular अगर classes को attend करेंगे religiously classes को follow करेंगे तो आपको 100% guarantee success मिलेगी और आपका 100% guarantee selection होगा और 100% guarantee selection का बकाइदा proof दिया जाता है नीचे description पर आपको proofs मिल जाएंगे आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो topics cover कराए थे उनी से related questions बने हैं तो फटाफर चैनल को subscribe कर लीजे अगर आपने subscribe नहीं किया है तो even हम लोग काफी सारे high quality general studies के courses भी offer करते हैं तो आने वाली slides में आपको courses की details भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे channels की information भी आपको provide करा दियाएगी आने वाले slides में और गाईज नीचे description पर telegram के channel की link भी आपको मिल जाएगी आप उस channel को भी join कर सकते हैं plus discussion group भी है जहाँ पर काफी सारे civil services के aspirants मौझूद है जो की daily basis पर अपने जो भी doubts पगेरा जो होते हैं उनको discuss करते हैं तो आप उसको join कर सकते हैं तो full focus के साथ start करते हैं current affairs की class को but before that ये कुछ courses की details और हमारे channels की details हैं आने वाले कल के IAS IPS officers को मेरा नमश्कार तो चलिए class को start करते हैं पेपर वन के पहले topic में बात हो रही है सुला वेसी के बारे में सुला वेसी का इस कई बार अलग-अलग बजाओं से news में रहा है तो आपको इस island की location पता होनी चाहिए कि सुला वेसी island कहाँ पर है तो ध्यान रखिएगा इंडोनेशिया में ये island हम लोग को देखने को मिलता है सुला वेसी island इंडोनेशियन island है ये सुला वेसी यहाँ पर basically एक cave है एक गुफा हम लोग को देखने को मिल रही है जिस गुफा के अंदर 45,000 से 20,000 साल पुरानी Pleistocene era की एक rock painting है एक rock painting हम लोग को देखने को मिल रही है और researcher ने बताया है कि climate change के कारण weathering के कारण ये painting जो है वो खराब होती जा रही है तो ये आली चीज थी इसके लिए Sulawesi island हम लोग को news में देखने को मिल ला था यहाँ पर जो artwork हम लोग को देखने को मिलता है कला कृतिया जो यहाँ पर है वो दुनिया की सबसे पुरानी hand stencil के लिए जानी जाती है मतलब कि हाथ की चाप से निर्मित चित्रों में से यहाँ पर दुनिया में जो सबसे पुरानी ऐसे चित्र है जिसे हाथ से बनाया गया है hand stencil से बनाया गया है तो वो यहाँ पर पाई जाती है जो कि almost 40,000 साल पुरानी बताई जाती है और cave की wall जो गफा की जो दिवारे है उस पर इन्हें बनाया गया है इसमें wet red mulberry pigments मौझूद है गीले लाल शहतूत के रंगों का छलकाफ करके इसे बनाया गया है तो यह कुछ points है art and culture point of view से वो भी आपको पता होना चाहिए और दुनिया की सबसे oldest जो यह painting है वो एक animal की है और यह वाटी pig है एक sewer हम लोग को मस्यदार sewer देखने को मिलता है उसका यह चित्र है लगभग बताया जाता है कि इस cave जो है इसके आसपास की जो और भी गुफाएं हैं वहापर जो दिवारें है 45,500 साल पुरानी बहापर दुनिया में सबसे पुराने एक जानवर की जो है वो एक चित्र कला जो है वो बनाई हुई है और यह जो जानवर है वो है pig वाटी pig मस्यदार sewer तो यह point भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखना और सुलावेसी की गुफाओं में जो यह केव आर्ट हम लोग को देखने को बनाई हुए है यह बहुत पुरान है इवन जो केव आर्ट यूरोप के अंदर मौजूद है प्री हिस्टॉरिक केव आर्ट यूरोप में जो है उससे भी कई साल पुराने यह बताई जाते है तो याद रखिएगा सूलावेसी आईलेंड किस चीज के चलते न्यूज में था तो आपको ध्यान में यह केव भी रखना है यह गुफा के आर्ट के बारे में भी आपको पता हो नहीं है कि इतनी पुरानी पेंटिंग्स यहाँ पर पाई गई है और क्लाइमेट चेंज के कारण इन पेंटिंग्स पर असर पढ़ रहा है इसको लेकर यह टॉपिक न्यूज में था अब क्या कारण कुछ बताएगा है कि मतलब किस प्रकार से यह असर हम लोग को देखने को मिल रहा है तो रंगों से निर्मित जो कलाकृती है अर्ट वर्क जो अलग-अलग पिग्मेंट के हम लोग को देखने को मिल रहा है तो वो खराब होते जा रहे हैं वो सड़ते जा रहे हैं और यह जो है इस प्रोसेस को हम लोग जैसे की यह कलर्स वगेरा जो खराब होते हैं वो रग उड़ने लगता है salt के जो crystal जो हमें देखने को मिल रहा है तो वो grow कर रहा है तो उसके कारण यह हो रहा है जो temperature level में repeated changes आ रहे है humidity के अंदर हम लोग को changes देखने को मिल रहा है alternate तोर पर कभी wet season होता है कभी dry weather होता है इस छेत्र के अंदर तो उसके कारण से यह जो hello class T जो हो हम लोग को देखने को मिल रहा है मतलब कि यह जो pigment से रंग जो हो फीका पड़ता जा रहा है खराब होता जा रहा है ठीक है तो यह कुछ points है कुछ terms है जो थोड़ा से याद रखिए यह आपके exam के लिए काफी काम के है अब paper 2 के topics को शुरू कर रहे हैं हम लोग इसकी बात करते हैं उससे पहले आपको बता दू current affairs की revision series चल रही है इसको आप join कर सकते हैं teachment करके एक application है आप android store जो है play store जो है वहाँ से इसको download करके इस classroom ID का आप उपयोग करेंगे और अगर आप 2021 prelims में appear हो रहे हैं चाहे वो UPSC हो या कोई भी state civil services का हो तो यह आपके लिए revision series काफी काम किये जनवरी 2020 से topics को मैं आपको daily basis पर revise कर रहा हूँ अब देखो paper 2 के topic को शुरू करते है समवेदना समवेदना की हाँ पर बात हो रही है तो समझते हैं समवेदना क्या है तो telecounseling service हमें देखने को बढ़ी है इस नाम से हम लोग को क्या समन में आ रहा है कि एक ऐसी service है जिसमें call करके जो है वो लोगों को services दी जाती समवेदना तो यह बिसिकली बच्चो के लिए है बच्चो को psychological support प्रवाइट किया जा रहा है इस coronavirus pandemic के कारण बच्चे जो है वो काफी परेशान है बच्चो में stress, anxiety और इस प्रकार के issues देखने को मिल रहा है बच्चे depressed होते जा रहे है तो यह बिसिकली psychological support एक टेली काउंसलिंग सर्विसेज के थू प्रोवाइट किया जा रहा है जैसे नाम दिया गया है समवेदना ठीक है यह सर्विस किसके द्वारा प्रोवाइट की जा रही है नाम याद रखना National Commission for Protection of Child Rights राश्ट्रिय बाल अधिकार संडरक्षन आयो इनके द्वारा यह सर्विस प्रोवाइट की जा रही है और यह सर्विस सेप्टेंबर 2020 में लाँच की गई थी और यह अलग-अलग language में जो है वो बलब विभिन छेत्रिय भाशाओं में उपलद है आज की रेट में समवेदना का full form क्या है sensitizing action on mental health vulnerability through emotional development and necessary acceptance याने की action लेना की mental health में जो issues आ रहे है problems जो आ रही है emotional development के थुरू और necessary acceptances के थुरू उस problem को जो है वो खतम करना तो इसका main जो है यह full form है कभी-कभी ऐसे full form आ जाते है ध्यान में रखिएगा अब बात करते हैं elder line की right elder line की हम थोड़ी सी अफचर्चा करते हैं 4567 तो यह basically एक help line service शुरू करी है ministry of social justice के द्वारा इन्होंने state wise call center services जो है वो 5 major states के अंदर शुरू किये हैं कि जो pandemic में जो बूडे लोगों को जो परिशानिया हो रही है old age की जो लोग हैं जो problems face कर रहे हैं इस pandemic के दौरान तो वो इस help line पे call करके अपनी problems को बता कर उनकी problems को जो है वो solve करवा सकते हैं तो toll free help line है elderly person के लिए जिसे elder line नाम दिया गया है और यह बता जा रहे हैं कि में 2020 से सभी state के अंदर operational हो जाएगी इस help line का नंबर भी थोड़ा से ध्यान में रखना कभी-कभी personality test interview में ऐसे number आ जा पूछ लिए जाते हैं कभी-कभी जाने से बेले interview में जाने से बेले इस प्रकार की भी चीज़े थोड़ी सी याद करके रखा करो कौनसी कौनसी states इसमें cover की गई थी तो करनाटगा, मध्यप्रदेश, उत्तरप्रदेश, तमिलनाडू, राजिस्थान, जहाँ पर already अगर हम बात करें तिलंगाना के अंदर ये service को एक साल जो हो चुका है, और बाकी दूसरी states के अंदर भी इसको मई 2021 से भी लागू किया जा रहा है, operational किया जा रहा है, clear है यहां तक बात हैं, अब diplomatic immunity के हम लोग बात करते हैं, यह diplomatic immunity होती क्या है, अब जो diplomats होते हैं, उनको कुछ immunity दी जाती है, इसका मतलब यह है, नाम से अगर हम लोग चीजों को समझने की कोशिश करें, diplomats जैसे की कल को आप officer बनेंगे तो आप भी एक diplomat होगे, है रहा, तो उनके लिए कुछ immunity होती है, तो देखे सबसे पहले तो पूरा मुद्दा क्या है, इस चीज को समझिए, पिछले महिने की बात है, एक घटना की हम लोग बात करेंगे, South Korea के Seoul में, South Korea के Seoul में, South Korea की राजधानी है, यह capital है, वहाँ पर Belgium के ambassador की पतनी ने एक boutique के अंदर, boutique opt करेंगे, तो आपको अगर Indian Foreign Services की आपकी rank आती है, तो इंडिया के बाहर जो है, इंडिया की जो embassies वगेरा जो है, आपको वहाँ पर भेजा जाएगा, तो वैसे ही, अलग-अलग देशों की ऐसी embassies, हम लोग को अलग-अलग जगाओं पर देखने को बलती है, अलग-अलग countries में होती है, तो वैसे ही, Belgium के ambassador की पतनी भी, क्योंकि आप जाओगे, आपकी कलको शादी होगी, तो आप भी अपने जो है वो partner के साथ, जो है वो जाओगे, वहाँ पर राजदूत की पतनी ने अपने लिए प्राप्त diplomatic immunity का प्रयोग करने की इन्होंने बात करी है, ने इन्होंने बोला है कि अब ये अपने लिए criminal charges से बचने के लिए diplomatic immunity का उपयोग करेंगी, तो कही ना कही डिप्लोमेटिक immunity क्या होती है, एक चीज तो आपको सवन में आई, कि अगर किसी भी particular जो foreign ambassadors वगएरा जो होते हैं, तो उनके खिलाफ अगर कोई भी कारवाई होनी होती है, तो फिर उनको उनकी नहीं होती है, उनको diplomatic immunity जो है वो इस प्रकार से मिल जाती है, तो इसी पर ही थोड़ी सी अपन, डीटेल में बात करने वाले हैं, क्योंकि एक मुद्दा हुआ है इस प्रकार का क्रिमिनल, केस हमें देखने को बिला है, इस घटना के बाद, दक्षिन कोरिया में गुसा फूट पढ़ा, ओवियस ही बात है, गुसा फूटेगा ही फूटेगा, कि एक अपराधी हैं, वो उस प्रकार से immunity मांग रहा है, एक को चोड़ पहुचाने के बात, और राज नहीं को और उनके परिवारों के सदस्य को प्रदान की जाने वाली सुरक्षा की सीमा पर बहस चड़ गई, ओवियस ही बात है, कि इस प्रकार से diplomats को और उनके family members को अगर ऐसा protection मिलता है, ऐसी immunity मिलती है, तो कही न कहीं वो तो खदरनाक है दूसरे लोगों के लिए, है की नहीं, समझने वाली बात है, आप एक civil servant की बनने की तयारी कर रहे हो, तो आपको थोड़ा समझना बढ़ेगा इस बात को, राइट, तो diplomatic immunity होती चूट मिल जाती है, कस्टम जो है, वो इस प्रकार से बनाया गया कि diplomats जो है, वो बिना किसी डर के वहाँ पर रह सकते हैं, क्यों होता न, जैसे कि हमारे diplomats कल को आप Indian Foreign Services में तयना थो, आपको जो है अफगानिस्तान भेद दिया जाए, या फिर पाकिस्तान भेद दिया जा तो उनको किसी चीज़ का डर नहीं होना चाहिए, कि वो country जो है, वो उनके खिलाब कोई charges को अगरा लगा दीगी, ऐसा कुछ उन्हें डर नहीं होना चाहिए, तो diplomatic immunity जो है, वो grant की जाती है, दो convention के आधार पर, अब इस से related, diplomatic community से related, दो convention कौन से कौन से, अगर इस प्रकार सा कोशन आता है, तो आपको Vienna Convention ध्यान रखना है, Convention on Diplomatic Relations 1961, ये Vienna Convention है, जो diplomats को कुछ particular कानून और taxes से exemption प्रोवाइट कराता है, और दूसरा ये convention है, Convention on Consular Relations 1963, इन convention को 187 countries ने लागू किया है, रेक्टिफाई किया है, इसका मतलब ये है कि उन countries के अंदर, ये दोनों agreements जो है, उनको priority दी जाएगी, और country के legal framework के अंडर, इन agreements को शामिल किया जाएगा, और इनको कभी भी countries ये wallet नहीं करेंगी, सवाल ये उठता है कि कि किस extent तक ये immunity दी जाती, यानिकि इन immunity की क्या सीमा है, तो Vienna Convention on Diplomatic Relations 1961 के according, diplomats जो भी posted होते हैं, embassy के अंदर, वो enjoy करते हैं, ये वाली immunity को, और उनको, उनकी immunity को जो है वो छीन नहीं सकता कोई, और diplomats को arrest नहीं किया जा सकता, ना उन्हें बंदी बनाया जा सकता है, यानिकी cell में बंद किया जा सकता है, इवन उनके घर को भी वैसे ही protection देनी है, जैसे कि उन्हें embassy में protection दी जाती है, और इसमें कुछ exception भी होता है, जैसे कि कई बार diplomat की जो home country होती है, यानिकी जिस country ने उस diplomat को दूसरी country के अंदर जो है वो posting दिये, तो उसकी जो ये home country हमें देखने को मिलेगी, ये उसकी immunity को हटा सकती है, छीन सकती है, वो तब होगा, जब उस particular individual ने, व्यक्ती ने, उस official ने serious crime किया हो, first point, और वो crime उसके official या diplomatic role से related ना हो, यानिकी जो जो भी crime उसने किया है, वो उसके official role, जिस purpose के लिए उसे भेजा गया है, उस purpose से अगर वो relate नहीं करता, तो home country भी ऐसी उसको दी जाने वाली diplomatic immunity को जो है वो छीन सकती है, बात समने हैं आपको, कि diplomatic immunity छीनी जा सकती है, बड़ वो तभी छीनी जाएग वो उस individual को prosecute भी कर सकती है, उस व्यक्ति पर मुकदमा भी चला सकती है, मतलब कि ultimate power किसके पास है, उस country के पास जिस country ने, home country ने उस particular official को तैनात किया है, दूसरी country के अंदर embassy में उसको posting दी है, जैसे कि Indian Foreign Services आपको जब मिलेगा, या जैसे कि काफी सारे लोगों का dream होता है Indian Foreign Foreign Services पे जाना, तो आपको इसके बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, नियमों के बारे में अच्छी जानकारी होनी चाहिए, even civil services के आप तयारी कर रहे हो, ये नियम तो पता होना चाहिए, क्योंकि उसमें भी ये post हम लोग को Indian Foreign Services की देखने को मलती है, तो इसलिए ये topic बहुत important है, अब देखो इसमें चिंता वाली बात क्या होती है, तो देखो diplomatic immunity, ये तो एक particular individual को, official को इसलिए provide की जाती है, कि उसको किसी भी प्रकार का डर ना हो, या उसको किसी भी प्रकार से नुकसान ना हो, किसी चीज का उस country के अंदर जहाबर वो posted है, और उनको high security protection बट इस प्रकार के जब act होते हैं, जैसे कि अभी का case हमने देखा, ये Belgium की जो एक ambassador है, उनकी पतनी ने इस प्रकार से see all के अंदर दो करमचारियों को बुरी तरह से मारा, और फिर आज की rate में वो diplomatic immunity मांग रही है, तो इस प्रकार का जब हम case देखते हैं, और उस case में सामने diplomat के परीजन के उपर या उसके उपर कोई कारवाई नहीं होती, तो वो आपस में दो countries के बीच के relation को ख़राब करता है, नहीं कि home country के बीच में और उस country के बीच में इस country में वो diplomat ने इस प्रकार की कारवाई करी है, इस प्रकार का act किया है, तो ये चीज़ आप लोग को इ consular relation 1963, तो ये दो convention जो है, ये diplomatic immunity grant करते हैं, और हमने ये भी देखा कि कुछ cases में ये immunity जो है वो छीनी भी जा सकती है, clear आपको पूरी बात है, अब next topic की तरह आगे बढ़ते है, why and how of creating a district, नए जिले का निर्मान क्यों और कैसे, अभी आपको पता होगा, कुछ दिनों पहले ह हमने पंजाब के case को discuss किया है, कि पंजाब के अंदर 23 डिस्ट्रिक्ट हमें देखने को मिल रही है, मलेर कोटला, ये 23 डिस्ट्रिक्ट हमें देखने को मिल रही है, 23 जिला जो है वो बनाय गया है, वो Muslims population को लेकर हमने चर्चा भी करी ती इसके बारे में, और सवाल ये उठत के area को बढ़ाना घटाना या उसको पूरी तरह से खतम कर देना, यानि की district को हटा देना, तो ये power किसके पास है, तो state government के पास ये power है, याद रखिएगा, state government क्या कर सकती है guys, एक कानून को पास करके, यानि की state assembly के अंदर राज विधान सभा में, कोई कानून को पारित करके किसी कानून को पास करके, या फिर किसी executive order के थूँ जो है, ये प्रक्रिया शुरू करती है, एक state government, executive order के थूँ, और काफी सारी राजियों में हम लोग को यही देखने को मिलता है, कि executive route जो है, उसको prefer किया जाता है, कारी-कारी आदेश को प्रात्मिक्ता दी जाती है, rather than certification जारी करके, आधिकारिक राजपत्र जो है, उसमें एक मात्र, एक अधी सूचना जारी कर दी जाती है, और declare कर दिया जाता है, कि एक नई district बन गई है, या हट गई है, या उसकी area में change किये गए है, अब ये किस प्रकार से साहयक होती है, तो देखो states argue करते हैं, राजियों क करना है, वो थोड़ा सा आसान हम लोग को देखने को बलता है, for example, 2016 में आसाम सरकार ने issue किया था, एक notification और upgrade किया था, मजूली सब डिविजन को मजूली district में, right, administrative expediency के लिए, right, प्रशाशनिक सुविधा के लिए, या नोड़ी ये चीज करी थी, कि जिससे की better तरीके से उस district को administer किया रहा सकेगी, छोटा area होगा, तो उस पर शाशन करना जो है, वो असान होगा, जिसे कि आप जब किसी particular बड़ी district के जब collector बनोगे, या आप SP होगे, या फिर IG होगे, DIG होगे, तो obviously बात है कि बड़ी district को manage करना थोड़ा सा difficult होता है, छोटी district को manage करना असान होता है, तो यहाली चीज़ हमें देखने को मिलती है, अब क्या central government का यहाँ पर कोई role होता है कि तो आपको बता दे, central government का कोई role नहीं होता इस चीज में, यह चीज़ आप ध्यान रखिएगा, कि कि किसी भी district को alter करना, create करना, नई district को, उसमें कोई central government का कोई role नहीं होता है, state जो होत ministry involved होती है, तो यह चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, district के नाम से related और railway station के नाम से related, जो authority जो होती है, उसमें central government का role आ जाता है, मतलब कि home ministry का role उसमें हमें देखने को मिलता है, तो यह point आपको clear पता होना चाहिए, उसमें क्या होता है कि state government जो है वो request करती है, जो है दूस ministry, इस clearance को हासिल करने के लिए, और no objection certificate जो है, वो जारी किया जाता है, उनके replies को examine करने के बाद, यानि कि judge करने के बाद, उनके reply की, NOC फिर जारी कर दिया जाता है, और फिर उसके बाद, नाम वगेरा इस परकार से change कर दिया जाता है, तो यह वाला भी आपको प्रक्रिया, country में हमें देखने को बलता है, census ने बताया कि 2001 और 11 के बीच में, 46 नई district जो है, वो राजियों के तवारा create की गई, 2001 और 11 के बीच में, और 2021 के census जो है, वो अभी आना बाकी है, और आज की rate में, अगर सरकारी website के data की अगर हम लोग बात करें, तो पता लगता है कि हमारी country में 718 district है, 593 district 2011 के census के according थी, आज की rate में 718 district है, मतलब कि 2001 और 11 के बीच में 46 district हम लोग को देखने को मिली, और अगर हम लोग 718 और इसकी अगर on an average की भी बात करें, 593 मतलब इसको आप 600 कर लो, और 718 को 700 कर लो, तो मतलब कि इन 10 सालों में, 2011 से 2021 के period में कुछ नहीं तो 100 district बढ़ है, कि district जो है, वो बढ़ा ही जा रही है, और बढ़ की हो रही है, तो उसका एक आपको अगर mains में लिखना है, तो आप इस प्रकार से लिख सकते हो, better administration के लिए, छोड़ी district जो होती हो रही है, यही state government का भी कहना होता है, तो उसके लिए, आप देखो, बढ़ क्या होगा कि अब better administration में पैसा भी जो है वो जादा लगेगा, क्योंकि obviously बात है कि पूरी चीज़ों को maintain करना, पूरे officials, departments को maintain करना, तो उसमें भी पैसा तो लगता ही है, anyways, है ना, तो यहाली चीज़ भी है, अब देखो, जैसे ही आंदर प्रदेश का हमने देखा, bifurcation हुआ, आंदर प जलती है, तो यह भी एक वज़ा है, कि states वगरा भी bifurcate हुई है, और उसके कारण भी हमने देखा, कि 2011 के census में इस प्रकार से district बढ़ी, और भी दूसरी states जो है, वो districts अपनी बढ़ाती है, better administration के लिए, या पर कहीं पर कोई विबाद हो रहा है, community basis पर किसे की पंजाब कही ह ना हो, तो उसके लिए भी ऐसा कुछ किया जाता है, कि separate district दे दी जाती है, अब देखिए guys, एक petition आई है honorable supreme court के पास, जिसमें demand की जा रही है, कि एक independent collegium होना चाहिए, यानि कि एक independent body होनी चाहिए, जैसे कि court के अंदर होता है, court के अंदर court की authorities होती है, court के ही member, judiciary के members होते है, तो एक independent collegium होना चाहिए, इसी प्रकार से election commission of India के लिए भी election commission of India के members को appoint करने के लिए, तो एक petition इस प्रकार से जो है, वो file की गई है, और petition जो file करी है, वो ADR association for democratic reforms के द्वारा की गई है, तो इस पर हम लोग थोड़ी सी चर्चा करते हैं, पर इस topic पर आने से पहले, एक चीज commissioner होता है, election commission of India के अंदर, उन्हे honorable president जो है, वो appoint करते हैं, किनके recommendation पर, honorable prime minister के recommendation पर, right, तो ये क्या है, ये executive power हम लोग को देखने को मिलती है, honorable president की, CEC और EC को appoint करने की, chief election commissioner और election commissioners को appoint करने की, है न, और article 324 clause 5 के तहत हमें देखने को मिलता है कि parliament के पास power है, regulate करने की, election commissioner का tenure क्या होगा, और उनकी terms of condition of service क्या होगी, तो वो parliament जो है, वो करती है, अब देखो, इस topic की गंभीरता को आप समझिएगा, जैसे की, election commission, जो हमारी body है, ये किस चीज के लिए responsible है, कि हमारी country के अंदर, free and fair election, जो है, वो conduct हो, right, और free or fair election का मतलब, कि democracy, जो है, व right, ये proper तरीके से democratic country हमारी होनी चाहिए, democratic country मतलब public rule, people का जो rule है, वो होना चाहिए, वो ही होता है, democratic country की public जो है, वो हमार एक representative चूज करती है, हम लोग जो है वो अपने representative को चूज करते हैं, और हमारे representative हमारे behalf में, या फिर हमारी जो needs है, उसको देखते हैं, कानू मनाते हमार और बहुत important body है ये कि हमारी country के अंदर election free और fair तरीके सोने चाहिए, और democracy proper रहनी चाहिए, अब इस body के appointment की जब बात आती है, तो honorable prime minister के recommendation के अधार पर जब honorable president appoint करते हैं, तो इसका मतलब साफ साफ ये है कि council of minister यहाँ पर जुड़ी हुई है, मतलब कि parliament जुड़ी हुई है, औ parliament के power होती है, इनका tenure क्या होगा, उसको regulate करने के, इनकी terms क्या होगे, condition of service के, उसको regulate करने के, तो कही न कहीं से parliament का हस्तक shape है, और parliament का हस्तक shape अगर इस प्रकार की independent body पर होगा, तो कहीं न कहीं से democracy पर खत्रा है, जैसे कि आज की rate में, जैसे कि मैं किसी की ओपर आरूप नहीं बट आपने news भी सुनी होगी यह वाली, इसको थोड़ा सा सोचना इस बात पर, कि आज की rate में जब कहा जाता है, कि हमें देखने को मिल रहा है कि election जो हो रहा है, वो ठीक तरीके से नहीं हो रहा है, जैसे कि EVM machine की अगर हम लोग बात करें, electronic voting machine की अगर हम लोग बात करें, त इसमें घोटाला है, इसमें लोचा है, proper result जो है वो दिखाए नहीं जा रहा है, लोचा हो रहा है, तो ऐसी खबरे हम सुनते हैं, सुनते की नहीं सुनते हैं, और सुनी भी हमने, तो कही न कहीं public के mind पर जो है वो doubt आ जाता है, इस process को लेकर, और फिर जब हम देखते हैं कि recommendation जो दिया जाता है, वो प्राइम मिनिस्टर के द्वारा दिया जाता है, election commissioners को और chief election commissioner को appoint करने के लिए, तो कहीं न कहीं, parliament जो है वो अपने favor में, या फिर कोई particular political party या कोई political leader, powerful political leader, वो अपने favor में चीजों को करने के लिए, अपने पसंदिधा विक्ति को ही तो appoint करेगा, न ऐसा होता है, various department में होता है, कि अपने काम को करवाने के लिए, काफी सारे लोग जो है, वो अपने ही, जो units होती है, अपने ही लोग जो होते हैं, उनको रखते हैं, जैसी कि हर बार हम लोग देखते हैं, जैसी ही आप कलको, जब district collector बनोगे, collector जब आप बन जाओगे, या फि जो depend करेगी आपके appointment को भी, आप देखिएगा यह वाली बात की, ऐसा होता भी है, कि जैसी वहाँ पर सरकार बदलती हैं, तुरंट जो है, पूरी जितनी भी units होती है, collector, SDM, सब कुछ जो है, बदलने लगता है, क्योंकि उनको तो वही लोग चाहिए हैं, जो कि उनका favor करें या अपने favorities जो है वो रखते हैं, point करवा देते हैं, महाँ पर देनात करवा देते हैं, यह वाली चीज होती है, तो और election commission जैसी body में अगर ऐसी चीज हो, तो हमारी country के अंदर democracy फिर खत्रे में आ जाती है, इस चीज का शक्त जो है, वो create होता है, तो आपको mains के लिए भी ऐ से related means में question मनने की संभावनाई भी है, क्योंकि काफी solid point हम लोग को यहाँ पर नजर आ रहे हो, और आज की situation के साब से भी अगर देखें, तो बहुत solid point है यह, है की नहीं, बताईए आप, तो यही वाली बात, जो है, वो हमें देखने को बल रही है, और इसी चीज को लेकर, एक petition जो है, वो file हुई है, कि एक independent collegium होना चीज, जैसे कि Supreme Court के लिए हम देखते हैं, या फिर in general judiciary के लिए हम लोग देखते हैं, कि क्या होता है, एक collegium होता है, और वो ही collegium जो है, वो appoint करता है, कि कौन से जग जो है, वो कहा पर रहेंगे, कहा पर जाएंगे, है ना, Supreme Court में appointment क लिए, अगर हम बात करें, या फिर shift करने के लिए भी एक judge को, अगर एक high court से दूसरा high court में shift करना है, तो उसमें भी हमें देखते हैं, इस प्रकार की procedure जो होती है, वो collegium की process कि थू होती है, तो कहा जा रहें कि ऐसा ही election commission के लिए भी एक independent collegium होना जरूरी है, petition ने यही बताय है कि जो process है, election commission के अंदर members को appoint करने की, यानि की chief election commissioner और election commissioner को appoint करने की, उस process में हम देखते हैं कि वो एक executive process है, जिसमें अभी हमने, मैं आपको इसलिए पहले समझा है कि आपको बिलकुल clarity आपके दिमाख में बन जाए, कि क्यों ऐसी बात की जा रही है, क्योंकि prime minister जो है, वो recommend करते है, honorable president को, और फिर honorable president, honorable prime minister के recommendation के अधर पर appoint करते है, right, members को, तो अगर executive authority जो है, वो अपने favor में अगर लाना चाहती है, कुछ चीजों को तो फिर वो अपने favorit वेक्ती को जो है, वो appoint करवाईगी है, तो ये जो चीज है, हमारे Indian constitution के अंदर article 324 clause 2 में जो हमें देखने को बिलती है, वो incompatible हो याती है, इस प्रकार की चीज है, कि election commission है कि independent body है, अब independent body की तरह वो काम नहीं कर पाएगी, जब तक parliament उसके साथ involved होगी, जैसे कि judiciary, judiciary totally legislature से अलग है, independent हमें देखने को बिलती है, और election commission of India को भी अगर इस प्रकार से, अगर हम independent कर दें, तो वो और powerful बन ज जाएगी, वो ऐसी body बन जाएगी, कि फिर उसमें हमें देखने को मिलेगा कि किसी प्रकार का शक नहीं होगा, कि वहाबर कुछ घुटाला हो रहा है या नहीं हो रहा, उस चीज का, तो वाली चीज है, और appointment जो इस प्रकार से election commission के member का किया जाता है, और executive body जब उन्हें चू dependency का, तो ये चीज हमें देखने को मिलती है, इसलिए कहा जा रहा है कि एक अलग से जो है वो independent collegium जो है वो create करना चाहिए, जो की election commission के members को, officials को जो है वो appoint करें, और आज की rate में क्या आवशकता है, तो democracy हम लोग को लोकतंत्र जो है, वो हमारे सम्विधान की मूल्स, सनरचना क एक पहलू है, बेसिक structure जो हमारे Indian constitution का है, उसका एक facet हम लोग को देखने को मिलती है, democracy, और स्वतंत्र और निश्पक्ष चुनाव सुनिशित करने तथा हमारे देश के स्वस्त लोकतंत्र बनाए रखने के लिए, निर्वाचन आयो को राजनीतिक और या कारी-कारी हस्ताक शेप से प्रिथक होना चाहिए, तो मैंने आपको बताया ना कि election commission free और fair election conduct करती है, healthy democracy हमारी country के अंदर, इसलिए election commission को जो है वो अलग करना चाहिए, political और executive interference है, तो यह आपके mains के भी point होनी चाहिए, और यह आपके understanding भी इस प्रकार से होनी चाहिए, आज की current इस्तिति को दे recommendation जालनेते हैं, जैसी कि 255th law commission की एक report थी, जिसने recommend किया था, कि जो appointment होना चाहिए, election commissioner का, जो honorable president के द्वारा किया जाता है, तो honorable president, तीन member का एक collegium जो है वो तयार करें, या selection committee जो है वो तयार करें, जिसमें honorable president हो, leader of opposition of log सभा हो, और honorable chief justice of India हो, तो यह तीन members हो, और यह तीन member ज जो है, वो decide करें, recommend करें, नाम हमारे honorable president को, rather than council of minister, क्यों ही, council of minister ही, honorable prime minister को, फिर honorable prime minister, convey करते है, honorable president को कि किस व्यक्ति को जो है, रखना है, as a election commissioner के तौर पर, तो उसके लिए यह इस प्रकार से होना चाहिए, तीन member का collegium होना चाहिए, और यह 255th law commission की report के अंदर भी, इस चीज को recommend किया गया था, तो यह वाला point भी आप mention कर सकते है, fourth report submit की करी थी, second administrative reform commission के दौरा, जनवरी 2007 में, ARC, हम लोग को देखने को हिलती है, और आपके लिए, तो ARC भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, तो उसकी fourth report जब submit की गई थी, तो उसमें भी recommend किया गया था, कि एक neutral और independent collegium बनाना चाहिए, जिसके head होंगे, honorable prime minister, right, speaker होंगे, लोग सभा के, leader of opposition होंगे, लोग सभा के, law minister होंगे, deputy chairman होंगे, राज सभा के, उसके member के तौर पर नहीं की, ऐसी bodies होनी चाहिए, जिससे की neutral body बन सके, right, recommend करने की, कि कौन होंगे, election commission, या, मिलना, chief election commissioner, या, election commission, क्योंकि दे इसी बरकार का, जो है, वो डर जो है, कि कौन अपने favor पर decision ला सकता है, वो खतम हो जाएगा, dr. Dinej Goswami committee, इसकी report आई थी, may 1990 में, इसने भी recommend किया था कि, effective consultation, neutral करने के लिए, chief justice of India, जैसी authority का होना जरूरी है, leader of opposition का होना जरूरी है, election commission के appointment के लिए, यानि की, prime minister तो होई हो, उस particular members की body में, यानि की जो भी body बन रही है, जो appoint करती है, या recommend करती है, नाम की किसको जो है, member बनना चाहिए, ECI का, तो उसमें leader of opposition और chief justice का होना बहुत जरूरी है, हमारे इंडिया के, अब justice, तारकुंडे committee, इनकी report आई थी, वो 1975 में, उसने recommend किया था, कि members जो होते है, election commission के उनको appoint करेंगे honorable president, एक committee के advice के उपर, और committee के अंदर honorable prime minister, leader of opposition लोकसभा, और chief justice of India होना जरूरी है, तो देखो, ये वाली चीज़ आप थोड़ी सी याद रखो, कि इस प्रकार की अगर body मनती है, जो की neutral हो सके, और neutral कब हो पाएगी, जब उसमें leader of opposition भी होंगे, और judiciary की तरफ executive power का हम लोग को appointment देखने को मिलता है, तो कहीं पर भी हाला कि वैसे तो procedure लिखा हुआ नहीं है, कि chief commissioner और election commissioner को किस प्रकार से appoint किया जाएगा constitution के अंदर, but इनका जो appointment होता है, वो precedent करते हैं, जैसा मैं आपको आज के current scenario के हिजाब से बताया, तो ये points आपके बिलकुल अच्छ legislative assembly होती है, और दूसरी legislative council हम लोग को देखने को मिलती है, state के अंदर, by capitalism जिसको हम लोग बोलते हैं, तो West Bengal सरकार जो है वो setup करने वाली है, legislative council यानि की विधान परीशत जिसको हम लोग बोलते हैं, और ये decision जो है, वो recent cabinet meeting में लिया गया, अब क्या होगा, इस council को setup करने के लि तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है, तो legislative council जो की एक upper house हम लोग को देखने को मिलती है, तो West Bengal के अंदर वो हलाकी established हो चुकी है, 1952 में और ये 1969 तक existence में थी और उसके बाद फिर हटा दिया गया था, अब देखिए आपको ये बात समझना बहुत जरूरी है कि legislative council क्या होते हैं और क्यों वो इतने important होते हैं, तो सबसे first point हमारी country के अंदर आप सभी जानते हैं कि bicameral system चलता है, मतलब कि हमारी parliament के दो house है, एक लोग सबा हमें देखने को मिलती है, और दूसरी राज सबा हम लोग को दो house देखने को मिलती है, state level की बात करें तो सेम बिलकुल वैस बिलकुल कहानी बिलकुल सेम है, और legislative council किस प्रकार से create की जाती है, बड़ मैं आपको थोड़ा सा और बता जिता हूं उस बारे में, कि जैसे की इसकी importance के बारे में, ठीक है, कि आपको बताएगा इसकी एक कोई bill है, बिल जब पास होता है, तो वो क्या होता है, कानूर मन जा बैटर तरीके, और बैटर तरीके से विचार किया जा सके है, फिर तब जाकर ultimately जो है, वो कानून बने है, मतलब कि कुल मिलाकर cross check purpose के लिए होता है, क्या आपने देखा है कि लोग सभा से होता है, तो फिर वो लोग सभा जाता है, और फिर उसके बाद honorable president के पास जाता है, ascent क लिए, तो दो houses का होने का मतलब यह है कि अगर कोई भी legislative प्रक्रिया हो रही है, तो उस प्रक्रिया पर और भी गहन तरीके से विचार किया जा सके, और भी गहरा विचार किया जा सके, बात को समझे आप, तो ध्यान दीजीएगा कैसे create किया जाता है legislative council को, मतलब कि state के अंद तो parliament may by law create or abolish the second chamber in a state, parliament जो है वो एक कानून के थ्रू राज्य के अंदर या तो वो second chamber यानि की legislative council create कर सकती है, parliament या abolish कर सकती है legislative council को, खतम कर सकती है, तो यह कानून के थ्रू पर्लमेंट करती है, पड़ वो कब करेगी, if the legislative assembly of that state passes a resolution to that effect by a special majority, तो उस राज्य की जब legislative assembly है, state legislative assembly, मतलब की विधान सभा, वो अगर special majority के थ्रू एक resolution को पास करती है, इस संदर्म में की legislative council को create करना या abolish करना है, तब जाकर parliament एक कानून के थ्रू accept करती है, या फिर abolish करती है, या फिर abolish कर देती है, खतम कर देती है, वो depend करेगा state की चाहत पर की state जो है, वो क्या चाहा रही है, अब देखिए, house की strength क्या होनी चाहिए, यानि कि कितने members होने चाहिए, मुलस कितने सदे से होने चाहिए, house के अंदर सदन में, तो article 171 का clause 1 क्या कहता है, Indian constitution का कि total number of members, legislative council के अंदर state के, shall not exceed one third of the total number of the members in legislative assembly, यानि कि उस state की legislative assembly के अंदर ज legislative council में कितने सदस्य होंगे, तो जितने, जैसे कि इसमें अगर 100% सदस्य है, तो इस particular house के अंदर one third से जादा सदस्य नहीं होने चाहिए, यानि कि maximum जो strength होनी चाहिए, वो one third होनी चाहिए, उनकी legislative council के number के comparison में, और total number जो members के होने चाहिए, legislative council के अंदर, किसी भी case में 40 से कम न होनी चाहिए, और maximum कितनी होनी चाहिए, उस particular state की legislative assembly के total member का one third, वो maximum होना चाहिए बस, तो ये हम लोग को criteria देखने को मिलता है, और इसके बारे में article 171 clause 1 के अंदर mentioned है, तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है आप लोगों को, अब council कैसे elect होती है, members जो होते हैं, इस council के किस प्रकार से elect किये जाते हैं, तो one third इसके जो members होते हैं, वो assembly के members के तौर पर elect होते हैं, यानि कि assembly के members होने elect करते हैं, इसके one third members को, और again जो one third members होते हैं, वो municipalities, district boards और दूसरे local authorities के members elect करते हैं, और one third को, फिर one 12th जो member होते हैं, उसमें teachers elect करते हैं, फिर again one 12th जो होते हैं, members उन बेनिंग मेंबर्स होते हैं वो नॉमिनेट किये जाते हैं गवनर के द्वारा और ये जो मेंबर होते हैं या तो वो लिट्रेचर की फील्ड से साइंस, आर्ट, कॉपरिटिव मुवमेंट या शोशल सर्विस की फील्ड से होने चाहिए है तो ये चीज हम लोग को प्रक्रिया देखने को मिलती है legislative council की जिसके बारे में आपको idea होना चाहिए और West Bengal के अंदर legislative council को बनाने की कारवाई जो है वो शुरू हो रही है और ऐसा नहीं है कि अभी अभी पहली बर legislative council बन रहा है, already पहले बन चुका था, उसको हटा दिया गया था, अब दोबारा से इसको बनाने पर काम चल रहा है, अब बात करेंगे paper 3 के topics की, paper 2 से related स्रिव इतने ही topics थे, बहुत ही important topic, बहुत दिनों से चल रहा है ये topic 2DG के बारे में, right, कि 2DG जो DRDO की नई oral drug हम लोग को COVID-19 की देखने को मिल रही है, इसके बारे में पहले भी हाला कि हम चर्चा कर चुके हैं, right, तो पहला batch हम लोग को इंडिया में ही बनाई गई anti-COVID drug का देखने को मिल रहा है, यानि कि एक दवाई है, जो anti-COVID है, यानि कि इससे COVID ठीक हो सकता है, और ये 2-D-oxy-D-glucose या फिर 2-D-G इसे नाम दिया गया है, तो इसका पहला batch जो है वो release कर दिया गया है, drugs controller general of India ने clear कर दिया था, first make को ही, कि emergency use के लिए जो है वो इस therapy का उपयोग किया जाएगा, right, उन patients पर, जो, जिन patient पर हम लोग को condition जिन patient की moderate to severe देखने को मिल रही है, निकी कंभीर उनकी condition देखने को मिल रही है, 2DG दवाई की अगर हम लोग बात करें तो इसे किस के द्वारा develop किया गया है, INMAS, Institute of Nuclear Medicine and Allied Science, New Delhi के द्वारा, जो की एक lab हम लोग को Defense Research and Development Organization, DRDO की देखने को मिलती है, और इन्होंने हैधराबाद की एक pharma company है, Dr. Reddy's Laboratory, इनके साथ collaborate करके, इस particular दवाई को बनाया है, और किस प्रकार से ये दवाई काम करती है, तो ये दवाई क्या करती है, ये virus infected cells को, यानिकी ऐसे cells जो होते हैं, हमारी body के अंदर ऐसी कोशिका इस प्रकाई जो होती है, जो एक जगा पर एकटा कर देता है, ये दवाई, और क्या करता है, उनकी growth को prevent करता है, क्योंकि देखो अब उस cell के अंदर virus है, बात को समझना, body के अंदर उस cell के अंदर virus है, मतलब कि उस cell को उस virus ने affect कर दिया है, ये दवाई क्या करेगी, ऐसे cell क virus जो है, और फैले ना, दूसरी body के दूसरी कोशिकाओं में, दूसरी cells को जो है, वो infect ना करे, तो इस प्रकार से viral infection जो है, वो खतम कर देती है, और अगर viral infection खतम हो जाएगा, body के अंदर virus बढ़ेगा नहीं, तो obvious ही बात है, कि और condition जो है, वो patient की खराब नहीं होगी, तो इ इस प्रकार से, cells जितने भी होते हैं, कोशिकाओं जितने भी होती हैं, जो infected हो जाती है, virus से, उसको अगर ये एक जहाँ पर एखटा कर लेती है, या उसको block कर देती है, उन cells को, जिससे की दूसरे cells infect ना हो, तो यही एक properties की ऐसी होती है, इस दवाई की जो की से unique बनाती है, और supplemental oxygen पर उनकी dependency reduce होती है, आप देखो, process को सबना, हमारी body के अंदर oxygen कैसे फैलता है, cells के बादे, blood के थूरू और इन सब, या निकि blood जो हो हर एक cell तक oxygen जो हो provide कर आता है, अब यही जो oxygen जो नहीं मिल पाता है, body के अंदर वो क्यों नहीं मिल पाता है, क्योंकि हमारे काफी स सारे cells होते हैं, उनको यह virus जो है, वो infect कर देता है, तो यही problem होती है कि cells को oxygen नहीं मिल पा रहा क्योंकि cells infected हो गए, अब वो ही cells हो है, और ज्यादा दूसरे cells को infect ना करें, तो यह block कर देती है medicine, तो इसलिए जो supplementary oxygen जो होती है, उसकी आवशक्ता, उस पर dependency जो है वो patient की नहीं नहीं हो पाती, क्योंकि जो remaining cells होते हैं, वो काफी healthy होने लगते हैं, नहीं कि उन तक infection वो पहुचता नहीं है, 2DG, यह एक generic molecule हम लोग को देखने को मिल रहा है, और glucose का analog है यह, मतला एक परकार से glucose ही हम लोग को देखने को बलता है, जो body में provide किया जाता है, जिससे कि एक patient की recovery और तेज़ भी होती है, glucose टने से energy produce होती है, तो वो चीज हमें देखने को बलती है, तो यहली चीज है जिसके बारे में आप लोग को एक idea होना चाहिए, basic से points हैं, और काफी अच्छी therapy आज की rate में बताई जा रही है, गैस हम लोग discuss करेंगे monoclonal antibodies के बारे में कि यह क्या हो तो आज की rate में इंडिया के अंदर हमें 2 monoclonal antibody therapies का shortage देखने को मिल रहा है, itolizumab और tocilizumab का, और हम लोग antibodies के बारे में monoclonal antibody के बारे में समझेगे, बट उससे पहले antibody क्या होता है, यह बात आपको पता होगी शायद अभी तक मैं कई बार आपको explain कर चुका हूँ, simple शब मतलब कि आप यह समझ सकते हो कि हमारी body के अंदर कुछ ऐसे सिपाई होते हैं, जो कि जैसे ही body के अंदर कोई भी virus एंटर करता है या bacteria एंटर करता है, तो तुरंत उसको attack करने के लिए release होयाता है, यानि कि हमारा immune system हमारी body का होता है, वो antibodies को release कर देता है, और यह जो antibodies होती है यह जितने भी external चीज़े body के अंदर आती हैं, तो उन पर यह attack कर देती हैं, और ऐसे हमारी body को external चीजों से जो है, जैसे virus है, bacteria है, उससे बचाती है, बट कई बर क्या होता है, viruses बहुत जादा strong होते हैं, जिसको हमारी antibody जो है वो बचाने में, जो है वो suction नहीं हो पाती, और फिर हमारा immune system पिर suffer करता है, मतलब की पूरी तरह से suppress हो जाता है, और patient जो है वो बिमार पढ़ जाता है, और इतना बिमार पढ़ जाता है कि उसकी मौत भी हो जाती है, क्योंकि जो भी virus बगरा होतना है, वो दूसरे organs को और सबको अंदर damage करना शुरू कर देते हैं, गर बात करने के लिए responsible होता है, अब monoclonal antibody क्या होती है, तो जब कि अगर coronavirus की case की बात करें, तो इस case में हमारी body जो है वो उतनी मातरा में antibodies create नहीं कर पा रही है, जो कि coronavirus को जो है, यानि कि इस virus से जो हो लड़ सके, तो artificially create की जाती है antibodies body के अंदर, यानि कि ये artificially create की जाती है, और aim य और उस virus के उपर हाभी हो जाए, पूरी तरह से, और ये target करते है specific antigen को, जो की एक protein हम लोग को pathogen का देखने को मिलता है, जो की immune system को जो है वो strong बनाता है, जो की immune system antibodies जो है वो और release कर सके, उस लायक इसे बनाता है, तो देखो ये monoclonal antibody create कैसे होती है, तो देखो ये प्रयोग शालाओं में होती है, labs के अंदर इन्हें create किया जाता है, जो हमारे white blood cell जो होते हैं, जिसे हम लोग श्वेत, रक्त, कोशिकाएं हम लोग बोलते हैं, तो उनको एक विशेश antigen के संपर्क में लाने पर monoclonal antibodies का निर्मार किया जा सकता है, तो एक particular antigen के contact में जब आते हैं white blood cell तो उस समय monoclonal antibody labs में प्रयोकशाला में बनती है, यह क्या होता है कि हमारी body जो है वो जादा मातरा में antibody produce कर सके, increase कर सके, तो एक single white blood cell जो होता है, उसको clone किया जाता है, और फिर वो हमें देखने को मिलता है कि identical copies जो है वो antibodies की create कर देता है, मतलब कि मान के इस प्रकार से चलो कि एक gun है body के अंदर जो कि बहुत सारी गोलिया निकाल रही है, अब ये गोली जो है वो क्या है, antibodies है, उसकी जगाँ आप एक और गन इसी प्रकार की रख दोगे, तो क्या होगा, जादा गोलिया निकलेंगी, तो यहली चीज इस प्रकार से आप समझने की कोशिश करो, तो यह क्या करते हैं, कि quantity जो होती है, antibodies की वो जाद से आदा produce करे white blood cell, तो एक single white blood cell का clone जो है, वो create किया जाता है, जिससे की वो antibodies की identical copies जो है, वो create कर सके, बना सके, बात समझे हैं, तो यह आली चीज हमें देखने को मिलती है, COVID-19 के case में scientist किस चीज पर काम कर रहे हैं, एक spike protein के ओपर काम कर रहे है, SARS-CoV-2 virus के, और इसी spike protein के चलते, यह virus जो है, वो हमारे cell के अंदर enter कर जाता है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, आप इस प्रकार से समझ सकते हो, कि हम लोग क्या कर रहे हैं, scientist जो है, जैसे की coronavirus जो हमने द जित्र को देखें, तो क्या कर रहे हैं, हम लोग कि हम लोग इस प्रकार की चीजें तयार कर रहे हैं, इस प्रकार के, जैसे की अभी हमने देखा कि monoclonal antibodies जो है, वो तयार कर रहे है, जिससे की यह virus जो है, वो ineffective हो जाया है, बाड़ी के अंदर, मतलब कि जैसे की यह इसके मा इसके मादे हम से उसके अंदर, cell के अंदर घुज जाता है, अब हम लोग क्या कर रहे है, इसके उपर एक टोपी लगा दे रहे हैं, जहे वो इसको बंद कर दे रहे है, जिससे की यह enter ही ना कर सके, अब enter नहीं कर सके, तो damage नहीं करेगा, तो ऐसी प्रक्रिया चल रही है, और monoclonal antibodies की आवशक्ता क्यों है गईस तो healthy body के अंदर immune system जो है वो antibody produce करने के लिए capable हो सके इसके लिए monoclonal antibody की आवशक्ता अब देखो monoclonal याणि की clone antibodies का जादा हम लोग को देखने को बने यह जो antibody जो होती है वो Y-shaped macro protein की हम लोग को देखने को बने इस प्रकार का इनका shape होता है जैसे मैं आपको बदाया ना यह corona virus है अब यह क्या होगा इसमें जाकर attach हो गई मतलब कि क्या हुआ इसकी शक्ती को साथ हम से और यह identify करती है और hold कर देती है microbes को और signal देती है immune system को कि इन microbes को attack कर दो तो यह इस प्रकार की प्रक्रिया हम लोग को देखने को बिलती है but monoclonal antibody जो होती है वो scientist के द्वारा discover की गई है उन लोगों की मदद करने के लिए जिन लोग का immune system जो होता है वो proper sufficient amount पे antibodies create न उनको वो attack कर सके अब देखो इस प्रकार से monoclonal antibody की शुरुआत कब होई तो इस पे अगर हम थोड़ा सा इतिहास में जाए history को देखें तो किसी बिमारी के इलाज के लिए antibody दिये जाने का विचार 1900 के दशक में प्रचलित हुआ था 1900 के समय पर इस प्रकार का idea जो है antibodies को body के इंदर deliver करने का एक विमारी को ठीक करने के लिए तो वो उस समय आ गया था जब nobel prize winner german immunologist Paul Elrich इन्होंने एक idea जाब रक्यूगल जाब रक्यूगल का जो है वो idea प्रपोस किया था जो कि magic bullet है जैसे मैं आपको बता है न कि body के अंदर एक system है जो कि bullet fake रहा है मतलब कि antibodies fake रहा हो वहीं पर आप एक और system लिगा हो antibodies fake नहींगा तो obvious ही बात है कि ज्यादा antibodies produce होगी तो ये magic bullets का ये लेकर आए idea तो ये वाला point भी आप थोड़ा सा इनका नाम भी याद रखना प्रिलिवस में आ सकता है और ये bullet जो है वो selectively target करें pathogen को इसके लिए लाए गया तो वाई shape वाली वो चीज जो हमने देखी और तब से लेकर 8 decades हो चुके हैं 80 साल हम लोग को देखने को मिल चुके हैं इस research की और finally Muro Monab CD3 लाई गई और दुनिया की पहली monoclonal antibody clinical use के लिए humans के लिए अप्रूफ की गई तो याद रखना दुनिया की पहली monoclonal antibody जो है वो Muro Monab CD3 हमें देखने को मिलती है जो की human use के लिए अप्रूफ कर दी गई और देखो guys Muro Monab CD3 अगर ये question आता है कि ये body के अंदर जो antibodies है उसको बढ़ाने के लिए काम में ली जाती है ये दवाई तो आपका answer होगा नहीं ये antibodies से ही associated है जैसा मैंने आपको बताया है न कि दुनिया की पहली monoclonal antibody जो की clinical use के लिए अप्रूफ की गई थी बट ये जो antibody जो थी न ये ऐसा नहीं था कि immune system को कहेगी कि जादा antibodies release करें ये immunosupprent drug था मतलब की immune system जो है वो active ना हो उसके लिए था जैसे कि होता है कई cases में जैसे कि जो chronic disease से जो patient जूज रहे होते हैं जैसे कि मुझे भी immunosupprent drugs जो है वो दियेगा है जैसे कि मेरा immune system जो है वो suppressed हो जाए क्योंकि कुछ होदा है कि body के अंदर जैसे कि मुझे जो problem में आपको उससे associate करके बताता हूँ हाला कि आप लोग की दुआ से आज की rate में pain free life जी रहा हूं नहीं तो आपको पता ही होगा जो regular student है बहुत सालों तक मैं परिशान रहा रहा हूं 10 साल तक pain में था बहुत बुरे तो मुझे जो है वो drugs दिएगा वो immunosupprent drug दिएगा इसलिए मुझे थोड़ा सा डर था coronavirus में कि कहीं दिक्कत ना हो जाया मेरी condition severe ना हो जाया बड़ आप लोग की जब दूआ सानत है तो कुछ होगा थोड़ा मरे वो तो मेरी जो condition जो थी गईज उसमें जो immune system है वो ही attack करता ह है individual की body को मतलब की जैसे कि मैं जो patient हूँ वो ankle using spondylitis का patient हूँ HLA B27 positive हूँ तो इसमें क्या रहता है कि इसमें मेरा जो immune system खुद का है खुद की body को यह attack करता है ऐसा immune system है मतलब की body से प्यार नहीं करता है उसी को मारता है वो तो immunosupprent drugs उन patients को दिया जाता है जिनका immune system जो है व कोई भी चीज जब body के अंदर enter होती external तो immune system active होकर उसको मारने लगता है तो यह organ transplant के समय पर क्या होता है कि immune system जो है अपने ही organs को damage ना कर दे इसलिए इस प्रकार से immunosupprent drug जो है वो दिया जाते है तो यह muromonabcd3 जो है वो दिया गया था अब monoclonal antibodies जो है वो आज की rate में काफ इसी के साथ आज का lecture finish होता है और अगर आगाई आप लोग को quality का course चाहिए तो आप ले सकते हैं पूरी details यहाँ पर mentioned है environment का course भी आपके लिए available है यह quality और environment के course मेरे दौरा prepare किये गए और CSET का course आपके लिए available है यह पूरे courses जितने भी मैं दे रहा हूँ video courses है इसके पूरे आपको वो भी मिलते है materials भी मिलते है यह पूरे course जिसे history का course है जिसमें complete पूरी history आपके civil services के लिए prepare की जा रही है ancient medieval और modern Indian history sociology का optional course भी available है आप students का अगर sociology option है तो इस course को join कर सकते है इन्हों एक student को पढ़ाया था 0 से और उन student की UPSC में rank 5 आई है तो ऐसी faculty अपने पास है जो पढ़ा रही है अलाब उठा सकते हैं आप लोग बागी UPSC 2021 में appear हो रहे है तो test series आपके लिए available है और कोई भी समस्या आती है इन सब course से related आपको यानि कि अगर से related कुछ और information चाहिए या फिर पूरी details को लिखी हूँ यह screen पर आप pause करके देख सकते हैं बट फिर भी कुछ समस्या आती है आपको join करना है आपको तो आप 9713282838 जो यह मेरा number यह नीचे दिये हुआ है तो इस number पर आप मुझे WhatsApp या Telegram के दूर message कर सकते हैं मेरा reply आपके पास within 24 hours आ जाएगा और मातर 100 रुपीज पर मंत की फीस में आपको daily lectures की PDF दी जाती है आपको handout notes दिये जाते हैं आपको weekly compilation दिया जाता है revision के लिए PDF का और आपको monthly magazine दी जाती है इतना सब कुछ मातर 100 रुपीज पर मंत की फीस में एक offer भी है जिसको आप चाहें तो ले सकते हैं और MCQ PDF भी available है मतलब कि जो have a great day ahead tata